दोस्तों Realme ने पिछली साल लॉंच किया था अपना Realme C1 2018 अब इसने आप इसका सक्सेसर दोने पोल सकते हैं मतलब इसका बड़ा भाई अब लॉंच किया है Realme C1 2019 इसमें आपको सिर्फ स्टोरिज बढ़ा के दिये आज इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कि ये स्मार्फोन लेने लाइक है या नहीं मतलब जो इसका price है 7,000, 7,500 और 8,000 उस price segment में ये लेने लाइक है या नहीं मतलब उस price segment में इसमें आपको क्या अच्छा दिया गया और क्या कम एया रखी गया वह सारी बाते हम इस वीडियो में करेंगे मशकार दोस्तों मैं हूं इंदर और आप द बड़े आराम से निकाल लेगी यहां पर दूसरी अच्छी बात मैं करूँ तो यह वो है इसका प्रोसेसर यहां पर आपको मिलता है snapdragon का 450 प्रोसेसर अगर मतलब 7-8000 में यह प्रोसेसर आपको देखने को मिल रहा है तो काफी अच्छा प्रोसेसर है 1.8 GHz पर क्लॉक है यह प्रोसेसर तो मतलब आपका जो नॉर्मल बर्क है वो इस प्रोसेसर से बड़े आराम से हो जाएगा मतलब आप ऐसा हाइप क्रेट मत कर देना कि आप PUBG की रखे नहीं वह भी हाई सैट में वह तो इसमें हो नहीं पाएगा दिसरी अच्छी बात मैं यहां पर आपको बताऊं तो वो है इसकी डिस्प्ले यहां पर आपको मिल रही है 6.2 इंच की HD दिस्प्ले काफी एच्छी डिस्प्ले इसमें आपको बैजल भी बहुत कम कम दिये गया है मतलब आप देख सकते तो छोटे चोटे बैजल यह और मतलब इसका डिजाइन भी काफी अच्छा है यहां पर यहां पर आपको मतलब 7-8000 में नौच वाली डिस्प्ले मिल रही है तो मतलब आपको अगर नौच वाला स्मार्टफोन चाहिए तो आप इस स्मार्टफोन को सेडर कर सकते हो चौती बात मैं यहां पर बताओं तो वो है इसकी स्टोरेज और रैम यहां पर आपको 75-100 में 2GB रैम और 32GB स्टोरेज मिल रही है यहां इतना अच्छा फॉन है तो म अगली बात मैं आपको बटाओं और 나 इसका केमरा 7 अजार में यहां पर आपको मिल रहे हैं 3000 प्लस टू एम्पी का एफ्रेज कीमरा लामरा लाम 20 यहां पर आपको एब्रेज सा कामरा मिल जाता है सातमें 5 MP आपको अच्छा हैए बैटरी मिल जाती है अच्छा अच्य प्र में होना चाहिए अब इसकी अगर कुछ एक कम्य भी यार फॉन में होती है जब एक कंपनी स्मार्ट फॉन मना दिया तो उसमें कुछ एक कम्य तो कंपनी ने रखी होती है यहां पर मैं आपको कम्य इसकी फॉस्ट कम्य बताऊं तो वह है इसकी बिल्ड क्वाल्टी बिल्ड क् वैसे वी अधर तंपनिया भी आपको साथ आठवी जार में पॉली कार्बोनेट की ही बिल्ड देती है क्वान में अगर दुसरी कमी मैं आपको तो यहां पर आपको फिंगर प्रिंट सेंसर देखने को नहीं मिलता है वहाँ पर आपको face ID मिल जाती है बट वो भी RAM भोसे वाली मिलती है मतलब दिन को आराम से जलती है पर रात को आपको अपना pattern ही यहाँ पर use करना पड़ेगा अगर तीसरी बात मैं यहाँ पर बताओ तो तीसरी बात यार मतलब यहाँ पर आपको थोड़ा सा मतलब प्राइज के हिसाब से मतलब वो जो RAM है वो उतनी अच्छी नहीं दीगी है और इसका face unlock भी उतना अच्छा नहीं लगा मेरेको और चौथी बात यहाँ पर इसकी look जो है ना मतलब बैक से उतनी नी plane सा दे दिया मतलब थोड़ा ज़्यादा अच्छा देखने को नहीं लगता मतलब प्रीमियम सा फील इसको अगर आप अपने आप में लोगें तो उतना प्रीमियम सा फील नहीं होगा तो अगर यहाँ पर हम कनिकल्यूजन की अगर बात करें ना तो conclusion यहाँ पर ऐसा आता है अगर आपको 7000 में कोई अच्छा phone जी जिसमें notch भी हो प्रसेसर भी हो बड़ी बैटरी होगी मतलब जी smartphone में तो यह smartphone the best है मैं यह निवर हो कि यह smartphone लेने लाइक नहीं है बड़ साथ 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 हाजार में यह लेने लाइक है बट जो तीन जी मेरा हम 32 जी भी वाला जो साथ हाजार का रो लेने लाइक फिर नहीं है क्योंकि उसकी जगह आपको कोई और भी option मिल जाते हैं तो फ्रेंड यह है पूरी वीडियो और यहां पर हम इस वीडियो को खत्म करते हैं तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो और यह smartphone यह अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें साथ मैं कमेंट करके बताएं कि इसमें मतलब क्या चाहिए इंप्रोव्मेंट की जुरूरती रियल मी को क्या इंप्रोव्मेंट इसमें करना चाहिए था जो और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल टेक्निकल इंदर को सब्सक्राइब ने किया तो यहां पर लाल रंका एक होगा उसको दवाएं और साथ मैं एक घंटा बनके आएगा उसको भी प्रेस करें ताकि आगये माली वीडियो की नॉट्विकेशन आभी सब तक पहुंसके और आप वीडियो तेक्निकल आप सबका दिल से तर्मिय वाएं